हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल मिस्टर टेक्निकल में। दोस्तों आज हम जानेंगे external thread के बारे में, जो हमें मैट्रिक थ्रेड गिराना है अगर किसी भी जॉब में, तो हम उसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर मैंने आपका कुछ drawing दिखा दिया है कि किस प्रकार से drawing की मदद से हम यहाँ पर external thread हम बना सकते हैं, जिसको मैं drawing में आपको समझाऊंगा। और इस साइड मैंने आपको प्रोग्राम बना के दिखाया हुआ है कि कौन से कौन से पॉइंट है उसे क्या कहा जाता है, जिसकी मदद से हम यहाँ पर मैंने आपको फुल में दिखाया हुआ है, वो भी मैं आपको आगे समझाऊंगा। और यहाँ पर मैंने कुछ फॉर्मूला बताया हुआ है कि थ्रेडिंग डेप्थ के लिए कौन सा फॉर्मूला यूज़ करना चाहिए, और उसके बगल में यहाँ पर माइनर डाया के लिए कौन सा फॉर्मूला यूज़ करना चाहिए, वो मैंने यहाँ पर आपको बताया हुआ है। तो आइए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं threading के प्रोग्राम के बारे में। लेकिन सबसे पहले उसका हम कुछ drawing देख लेंगे ताकि हमें प्रोग्राम बनाने में एकदम आसानी रहे। तो threading के कौन-कौन से पार्ट्स है उसके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमें threading कौन सा गिराना है, तो यहाँ पर हमें एम ट्वेंटी बाई टू का हमें थ्रेड गिराना है। यहाँ पर ये ऊपर की तरफ जो threading है उसे हम external thread करते हैं। और यहाँ पर जो हमने टूल लगाया हुआ है उसके बाद यहाँ पर सबसे पहले हमें माइनर डाया बताया हुआ है मैंने। हम जब भी प्रोग्राम लिखेंगे तो हमें माइनर डाया के भी यूज़ करना होगा। तो माइनर डाया क्या होता है, तो ये जो अंदर की तरफ से threading का जो डायमीटर होता है अंदर की तरफ से, इसे हम माइनर डाया बोलते हैं, जो हमें यहाँ पर प्रोग्राम में लिखना होता है। ये है दोस्तों माइनर डाया, और उसका फॉर्मूला भी मैंने यहाँ पर आपको बताया हुआ है, वो हम आगे प्रोग्राम में देख लेंगे कि माइनर डाया दोस्तों यहाँ पर हमें प्रोग्राम में लिखना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर है जेड लेंथ। तो जेड लेंथ दोस्तों हमें यहाँ पर प्रोग्राम में लिखना है। यहाँ पर जैसे कि हमारी 26 की जेड लेंथ है, तो हमें थोड़ा सा टूल को दूर रखने के लिए यहाँ पर मैंने जेड 25 दे दिया है एक एम एम आगे, ताकि जेड हमारा जो भी हमारा टूल है वो आगे की तरफ टकराए नहीं। यहाँ पर आप पच्चीस पॉइंट सात सौ आठ सौ भी दे सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों मेन पॉइंट आता है यहाँ पर पिच, threading की पिच। ये दोस्तों क्या है, ये जो हमारा threading का पॉइंट है एक पॉइंट और दूसरी पॉइंट की दूरी कितनी है वो हमें यहाँ पर दर्शाता है। तो दोस्तों ये पिच हमें यहाँ पर ऊपर की तरफ दे दी गई है कि दो की पिच है, इसलिए ये हमें निकालने की ज़रूरत नहीं है। तो ये है हमारी पिच। उसके बाद दोस्तों आती है डेप्थ। डेप्थ दोस्तों क्या है उसका भी कैलकुलेशन हमें यहाँ पर करना होता है, लेकिन डेप्थ को किस प्रकार से बोला जाता है, तो यहाँ पर जो गहराई होती है threading की उसे हम बोलते हैं डेप्थ।
इसे हम बोलते हैं डेप्थ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आता है एंगल। तो दोस्तों यहाँ पर हर एक मैट्रिक थ्रेड में, बीएसपी में, एनपीटी में अलग अलग एंगल होते हैं। तो यहाँ पर फिलहाल हमारा मैट्रिक थ्रेड है तो यहाँ पर हमारा साठ का एंगल होगा। तो यहाँ पर हमें प्रोग्राम में भी वो साठ का एंगल लिखना होगा। यहाँ पर हमने साठ का एंगल दिया हुआ है जो हम आगे प्रोग्राम में देखेंगे। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे drawing में कि किस प्रकार से हमें threading के पार्ट्स को हम किस किस प्रकार से बोला जाता है। तो पहले हम यहाँ पर अब प्रोग्राम देखेंगे कि g76 में हमें किस प्रकार से प्रोग्राम बनाना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें g76 लिखना है। उसके बाद यहाँ पर पी, पी दोस्तों है वो कंपलसरी है। उसके बाद जीरो टू, तो जीरो टू दोस्तों क्या है, ये है फिनिश कट। ये है दोस्तों फिनिश कट जीरो टू। यहाँ की जब हमारा threading का रफ का टूल चलेगा, यानी कि एक ही टूल जितने भी कट लेगा, उसके बाद लास्ट में जो दो कट है वो फाइनल लेगा। यहाँ पर आप तीन लिखोगे तो यहाँ पर लास्ट तीन कट वो फाइनल लेगा, तो इसलिए यहाँ पर फिनिश कट उसको बोला जाता है। उसके बाद यहाँ पर है चैम्फर, ये जो आप जीरो जीरो देख रहे हो दो, वो है चैम्फर। चैम्फर दोस्तों क्या है, यहाँ पर जब हमारा threading जब यहाँ पर ख़त्म हो जाता है तो अगर हमें यहाँ से सीधी की सीधा ऊपर लेना है तो यहाँ पर हमें जीरो जीरो लिखना है, लेकिन लास्ट में यहाँ पर हमें चैम्फर गिराना है, यहाँ पर हमें चैम्फर गिराना है लास्ट में, तो यहाँ पर कुछ एंगल देने होते हैं, लेकिन अक्सर सभी लोग यहाँ पर जीरो जीरो ही लिखते हैं, हम सब लोग यहाँ पर जीरो जीरो ही लिखते हैं, इसलिए आप भी यहाँ पर एकदम जीरो जीरो ही लिखते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आता है एंगल ऑफ थ्रेड, ये दो जो है वो एंगल ऑफ थ्रेड, जो मैंने आपको पहले ही बताया था कि मैट्रिक का हमें ऑफसेट लेना है तो यहाँ पर साठ का एंगल लगेगा, यहाँ पर है साठ का एंगल लगेगा, तो यहाँ पर हमें लिखना है सिक्सटीन सिक्स जीरो, ठीक है दोस्तों, ये है एंगल। उसके बाद आता है क्यू, यानी कि मिनिमम डेप्थ ऑफ कट। यहाँ पर मैंने साठ माइक्रोन की मिनिमम डेप्थ को रखी हुई। यहाँ पर आप जब भी आपका टूल चलेगा तो वो हर एक जो कट है वो साठ माइक्रोन की लेके कटिंग करता रहेगा। यहाँ पर आप सौ माइक्रोन भी दे सकते हो, अस्सी माइक्रोन भी दे सकते हो, तो मैंने यहाँ पर साठ माइक्रोन है वो दिया हुआ है। और उसके बाद आता है दोस्तों आर, ये हो गया हमारा क्यू। उसके बाद दोस्तों आता है आर. आर दोस्तों है फाइनल अलाउंस, जहाँ पर मैंने आपको पहले ही बताया कि हमने जो यहाँ पर दो कट लगानी है वो यहाँ पर जो दो कट लगानी है वो इस इसी फाइनल अलाउंस में लगानी है कि दो माइक्रोन की हमारी दोनों कट आएगी हमारी एक एक माइक्रोन की, दो माइक्रोन है यहाँ पे एक और ये दो, हर एक कट है वो एक एक माइक्रोन की आएगी। अगर यहाँ पर तीन लिखा हुआ होता तो यहाँ पर उससे भी कम कट आती। यहाँ पर दो फाइनल की कट मैंने रखी हुई है। उसके बाद यहाँ पर आता है g76 और यहाँ पर एक्स। एक्स क्या है? कोर डायमीटर ऑफ थ्रेड, यानी कि माइनर डायमीटर ऑफ थ्रेड। जो हम मैंने आपको बताया कि इसका हमें कैलकुलेशन करना होता है। माइनर डायमीटर फॉर्मूला मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ कि इसका फॉर्मूला क्या है। तो माइनर डायमीटर का फॉर्मूला है कि माइनर डायमीटर, यहाँ पर है मेजर डायमीटर जो, और उसके माइनस, माइनस है दो और मल्टीप्लाई थ्रेडिंग डेप्थ। तो पहले तो मेजर डायमीटर किसे बोला जाता है, तो यहाँ पर जो ओडी है हमारी, जो हमें यहाँ पर बताया हुआ है बीस, यहाँ पर लिखा ही हुआ है बीस, बीस है वो हमारा मेजर डायमीटर है, ये है हमारा मेजर डायमीटर बीस। उसको माइनस कितना करना है दो, और उसको, उसको मल्टीप्लाई कितना करना है थ्रेडिंग डेप्थ। जो डेप्थ का भी हमें अभी यहाँ पर फॉर्मूला बाकी है, तो यहाँ पर हमें पहले डेप्थ निकालना होगा। तो पिच की मदद से हम डेप्थ निकाल लेंगे। तो आइए हम पहले डेप्थ का फॉर्मूला देख लेते हैं। <coughs> दोस्तों डेप्थ का फॉर्मूला है मेट्रिक थ्रेड में डेप्थ का जो फॉर्मूला है उसका वो हम लिख लेते हैं यहाँ पर zero point six one three four, ये कंपलसरी है, zero one six one three four, zero six one three four multiply pitch. तो हमारी पिच कितनी है यहाँ पर दो की पिच है, तो zero six one three four को हम मल्टीप्लाई कर लेंगे दो से, तो यहाँ पर आ जाएगा one point double two six, यहाँ पर वन पॉइंट टू टू सिक्स, ये हो गया हमारा डेप्थ। तो इसे हम यहाँ पर लिख लेंगे कि two multiply one point two two six, ये हमारा डेप्थ है। तो उसको कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ पर उसका आंसर आएगा टू पॉइंट फोर फाइव टू। तो इसको हम बीस में से इसको हम माइनस कर देंगे तो यहाँ पर जो भी हमारा आंसर आएगा one seven point five four eight, वो हमें मेजर डाया होगा। तो यहाँ पर हमें लिख लेना है एक्स वन सेवन, यहाँ पर जो हमने मेजर डाया मिला वो यहाँ पर लिखना है X one seven five four eight. और उसके बाद दोस्तों आता है जेड, एंड ऑफ थ्रेड। मैंने आपको बताया था कि जहाँ से हम स्टार्टिंग करते हैं और जहाँ पर हम थ्रेड को ख़त्म करते हैं वो है हमारा जेड की वैल्यू।
तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है 25। अब आता है पी। तो पी दोस्तों क्या है, डेप्थ ऑफ थ्रेड, जो हमने यहाँ पर निकाला हुआ है कि 1 पॉइंट, ये हमारा थ्रेडिंग डेप्थ यहाँ पर हमने निकाला हुआ है फॉर्मूला की मदद से 1.226, ये हमारा यहाँ पर लिखना है। लेकिन जो ये पॉइंट है दोस्तों वो हमें नहीं नहीं लिखना है, यहाँ पर हमें माइक्रोन में लिखना है पूरा। तो माइक्रोन में दोस्तों लिखा जाएगा 1226, 1226। ठीक है दोस्तों, ये हो गया हमारा थ्रेडिंग ऑफ डेप्थ। अब उसके बाद आएगा क्यू। क्यू माने कि डेप्थ ऑफ फर्स्ट कट। जब भी अब थ्रेड में हम फर्स्ट कट लगा रहे हैं, यहाँ पर जब भी हम फर्स्ट कट को लगाए गए तो वो हमें कितना रखना है, तो यहाँ पर हमें लिख दिया है कि 100 माइक्रोन, हमारी जो फर्स्ट कट आएगी वो आएगी 100 माइक्रोन। ठीक है दोस्तों, तो उसके बाद आता है दोस्तों एफ। एफ यानी कि होता है पिच। पिच हमें यहाँ पर दी गई है, पिच हमारी कितनी है 2 एम एम, तो यहाँ पर हमें लिखना है 2 एम एम। यहाँ पर हमारे पिच है 2 एम एम, तो यहाँ पर 2.0। तो आप समझ गए होंगे दोस्तों, यहाँ पर कुछ इस प्रकार से हमें प्रोग्राम को एकदम परफेक्ट तरीके से बनाना है। जो मैंने आपको यहाँ पर drawing में भी समझा दिया है कि किस प्रकार से कौन सी चीज़ को क्या बोला जाता है, और प्रोग्राम में मैंने आपको हर एक पॉइंट बता दिया है कि कौन से को, कोड को हम क्या बोलते हैं और पी को क्या बोलते हैं, क्यू को क्या बोलते हैं, आर को हम क्या बोलते हैं, कहाँ पर हमें उसका डेप्थ निकलना है, कहाँ पर उसका हमें पिच लिखना है और कहाँ पर हमें माइनर डाई लिखना है, वहाँ पर मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको भी ये वीडियो पसंद आया होगा। आपको भी अगर ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ आप मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और दोस्तों बेल बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिए, ताकि जो भी मेरी नई वीडियो है वो आपके सामने शो होती रहे। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं हम अगले वीडियो में।